A L Manav.
A L Manav ji, आप कुछ अभी कह रहे थे। हाँ
मैं कह रहा था धर्म के नाम पर, वेद के नाम पर एक्सप्लॉयटेशन हुआ है। गरीब शोषित सर्वहारा समाज के लिए कोई भी भगवान देवता को तरस नहीं आया, जरा सा रहम नहीं आया कि उसका उत्थान भी करें। किसी का मन पसीजा नहीं किसी भी देवता का। इतना लोग शोषण करते रहे, मारते रहे, पीटते रहे, पढ़ने नहीं दिया, लिखने नहीं दिया, कहीं आने जाने नहीं दिया। ये क्या था? किसी को तरस नहीं आया, किसी धर्म के धर्मावलंबी को उनको तरस नहीं, उनकी आंखें नहीं पसीजी, उनका मन नहीं पसीजा कि जो शूद्रों के साथ जो अत्याचार होता रहा, ये काहे के धार्मिक आदमी है, ये तो निर्दयी है, क्रूर है, अत्याचारी है। इनको तरस नहीं आया। जब Dalito के साथ अत्याचार होता है किसी का मन नहीं पसीजता। कहाँ रहता है धर्म, कहाँ रहता है कि सब धर्मों का हम पालन करते हैं, इंसानियत कहाँ जाती है? तो धर्मों के नाम पर जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, जातियों का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, और कोई बात नहीं।
सर, उसके अंदर कहीं ना कमी तो अपनी भी आप महसूस करेंगे।
नहीं, हमारे तो गरीब समाज जिसको पढ़ने नहीं दिया, लिखने नहीं दिया, रोजगार करने की आज़ादी नहीं थी। आज शूद्र अगर हलवाई की दुकान खोल ले, कौन चाय पीने जाता है? आज भी समाज में देख लो, आ, आज भी देख लीजिए।
कहीं ना कहीं देखने को मिलता है
आज अगर अशिक्षित आदमी है, थोड़ा सा पढ़ लिख कर बड़ा रहा है तो कहते रिजर्वेशन खत्म कर दो। कितने आदमी शिक्षित हो गए? हर जाति में अशिक्षा है, हर हर जाति में गरीबी है। दे दो ना गरीबी के आधार पर, तो सबसे ज़्यादा शूद्र ही गरीब मिलेंगे। शेड्यूल कास्ट, बैकवर्ड क्लास सबसे ज़्यादा गरीबी के आधार पर दे दो। शिक्षा का राष्ट्रीयकरण कर दो, कोई भी आदमी प्राइवेट School में नहीं पढ़ेगा, सबका सरकारी School में भर, भर्ती कर दो। शिक्षा का सिर्फ राष्ट्रीयकरण कर दो, रिजर्वेशन की जरूरत नहीं है।
सर, गरीबी ही तो सरकार बनाता है, तो गरीबों को समझाने के लिए आप पे ऐसा क्या एक आ, मसौदा है जो आप गरीबों को समझा सकते हैं?
गरीब के कहाँ, गरीब का कहाँ समझेगा? गरीब तो समझाएगी सरकार। सारा जो आपके पास मीडिया है, सब कुछ है, सारा शिक्षा समाज तो सरकार के पास है। सरकार की ताकत है। गरीब तो अनपढ़ है, खेतों में काम कर रहा, मजदूरी कर रहा, उसे तो यही नहीं पता संविधान क्या चीज़ है, हमारा देश क्या है, हमारी हमारे अधिकार क्या है।
धन्यवाद सर।